Hi guys, this is Babeeta and welcome back to my channel The Divine Light of Tarot. Guys, आज का जो वीडियो है उसका टॉपिक आपने थंबनेल में देख ही लिया होगा कि हम किस टॉपिक को लेकर आज रीडिंग कर रहे हैं। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो ये है कि आपके अंदर वो कौन सी Chumbkiye shakti है या एक कौन सा वो मैग्नेटिक, अ, power है जिसके बल पर लोग आपकी तरफ Aakarshit होते हैं। वो क्या है आपके अंदर व्यवहार में, आपके व्यवहार में, आपकी पर्सनालिटी में, आपके बात करने के तरीके में कौन सा Chumbkiye गुण है जो लोगों को आपकी तरफ अट्रैक्ट करता है, ये हम इस रीडिंग के थ्रू देखने वाले हैं। और अभी तक अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए और पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करें। साथ साथ अगर आप personal reading लेना चाहते हैं तो WhatsApp नंबर ऑलरेडी डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप वहां से मुझे मैसेज कर सकते हैं। जो पहला कार्ड आ रहा है वो आ रहा है six of swords, seven of swords and four of wands. आपके अंदर वो कौन सी Chumbkiye shakti है जिसके बल पर लोग आपकी तरफ Aakarshit होते हैं? Ten of wands, ace of swords, nine of wands. आपके अंदर वो कौन सी Chumbkiye shakti है जिसके बल पर लोग आपकी तरफ Aakarshit होते हैं? Temperance, five of cups, six of cups, page of wands, nine of swords, and five of wands. And bottom of the deck जो आ रहा है वो आ रहा है हमारा द क्रिएटर। कुछ कार्ड्स हम और लेंगे। यहाँ पर है लॉर्ड गणेश, इन्फिनिटी एबंडेंस, Joan of Arc, voice of truth, Odin, psyche insight, Krishna, devotion, one more card, Radha, soul flame. देखिए कृष्ण भी आ गए हैं और राधा भी आ गई हैं इस रीडिंग में। Bottom of the deck Serapis Bey ascension. तो अगर हम ओवरऑल एनर्जी की बात करें तो, तो यहाँ पर जो बॉटम ऑफ द डेक आया है वो आया है द क्रिएटर का कार्ड। आपके पास आसपास एक ऐसी एनर्जी है क्रिएटर की, एक ऐसी ऊर्जा है, हो सकता है मे बी आप बहुत स्पिरिचुअल हो, डिवाइन एनर्जी से कनेक्ट हो। जब कभी भी आप ना ये कह सकते हैं किसी परेशानी में फंस जाते हो या किसी दुविधा में पड़े होते हो, तो आसपास जो आपकी शक्ति है सराउंडिंग में वो आपकी हेल्प करती है, वो आपको आगे बढ़ने में मदद करती है। और यहाँ पर आपका ऐसा नेचर है जहाँ आपको लगता है कि आपको नो करना चाहिए, जिन लोगों को आपको नो कहना चाहिए आप उनको नो कह देते हो, क्योंकि उसमें आपका ही फ़ायदा होता है। कई बार होता है ना कि हम लोगों को ना नहीं कह पाते, जिसके कारण हम बड़ी मुश्किलों में पड़ जाते हैं। लेकिन आप जो है ना नो कहने से कभी नहीं चूकते, क्योंकि आपको पता है अगर आप यस कहोगे तो आप किसी ना किसी परेशानी में फंस जाओगे। साथ साथ यहाँ पर सिक्स ऑफ सोर्ड्स का कार्ड है। जो चीज़ें आपको ना ठीक नहीं लगती, जो चीज़ें आपको लगता है कि ये आपके लिए ठीक नहीं है, जगह, कोई सिचुएशन, कोई ऐसे लोग जो आपके लिए ठीक नहीं हो, आप वहाँ से मूव ऑन करते हो, आप वहाँ से निकलना ही बेहतर समझते हो, बजाय इसकी कि आप वहाँ पर रहकर बहस करो, बजाय इसकी कि वहाँ पर आप, अ, लोगों से झगड़ा करो, लड़ाई करो, आर्ग्यूमेंट करो, आप वहाँ से निकलना जो है पसंद करते हो। ये एक जो है क्वालिटी आपके अंदर, वो लोगों को आपकी तरफ अट्रैक्ट करती है। सेवन ऑफ सोर्ड्स का कार्ड है। आप ना लोगों के साथ डिसऑनेस्टी नहीं करते, आप बहुत लॉयल रहते हो, आप किसी के साथ धोखा नहीं करते, आप किसी के साथ बेईमानी नहीं करते। और ये जो एक गुण है ना, लोग आप पर विश्वास करते हैं, लोग आप पर ट्रस्ट करते हैं।
इस कारण से ना लोग आपकी तरफ बहुत, कहते हैं ना कि एक आकर्षण शक्ति है आपके अंदर, इसी वजह से वो आकर्षण शक्ति की वजह से जो है लोग आपकी तरफ खींचे चले आते हैं। फोर ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड है। आप अपनी लाइफ में फ्रीडम पसंद करते हो, आप अपनी लाइफ में दूसरों को भी स्पेस देते हो, खुद भी फ्री रहते हो, आप किसी को बांधते नहीं हो, आप किसी को बांध के रखना नहीं चाहते, वो वाली चीज़ें हैं। साथ साथ यहाँ पर टेन ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड है, जहाँ पर आपको लगता है कि आपको ना कहना चाहिए, आप वहाँ ना कह देते हो, बजाय इसके कि आप किसी काम को लेकर या किसी चीज़ को लेकर आप बर्डन फील करो, आप अपने दिमाग पर एक लोड फील करो, वो चीज़ें आप लेना नहीं चाहते, आप नो कह देते हो लोगों को। एस ऑफ सोर्ड्स का कार्ड है, अपनी बात रखना जानते हो, आप सत्य का साथ देते हो, आप सत्य के लिए खड़े रहते हो, आप सत्य के लिए बोलते हो। कई बार ऐसा होता है कि उसमें आपका फ़ायदा नहीं होता, दूसरों का फ़ायदा होता है, तब भी आप जो है ना उस चीज़ के लिए लड़ते हो, उस चीज़ के लिए आवाज़ उठाते हो। वो एक आपका स्वभाव है जिसके कारण जो ना लोग आपकी तरफ अट्रैक्ट होते हैं। और ये जो रीडिंग है ये Collective reading है और Timeless reading है। जब कभी भी कोई इस रीडिंग को देखेगा ये किसी ना किसी के साथ रिजोनेट जरूर करेगी। साथ साथ ये ज़रूरी नहीं है पूरी रीडिंग एक व्यक्ति के साथ रिजोनेट करे, कुछ कुछ one card reading, two card reading आपके साथ रीड मैच हो सकती है, रिजोनेट कर सकती है। नाइन ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड है। आप जो हो ना अपने लिए भी स्टैंड लेते हो, साथ साथ अपने आप को एक सेफ जोन में रखते हो, या ये कह सकते हैं आपने अपनी लाइफ में एक बाउंड्री सेट कर रखी है, उस बाउंड्री से बाहर आप नहीं आते हो, ना ही आप उस बाउंड्री के अंदर किसी को इंटर करने देते हो। ये भी एक वजह है। और हो सकता है देखिए आपके रिश्ते भी बहुत अच्छे चलते हों, क्योंकि आप उन रिश्तों में एक बाउंड्री सेट करके चलते हो। टेम्परेंस का कार्ड है, आप अपने आप को एक बैलेंस्ड करके चलते हो, आपको पता है आपको कहाँ गुस्सा करना है, कहाँ दया दिखानी है, कहाँ प्यार दिखाना है, कहाँ आपको क्या किस तरह से रिएक्ट करना है, किस सिचुएशन में क्या बात करनी है। ये जो एनर्जी है ना टेम्परेंस की, इसकी वजह से भी लोग जो है आपकी तरफ अट्रैक्ट होते हैं।
फाइव ऑफ कप्स का कार्ड है। आपका ऐसा नेचर नहीं कि आप पास्ट की चीज़ों को लेकर दुख करो, आप पास्ट की चीज़ों को लेकर बैठे रहो या पास्ट की चीज़ों को पकड़े रहो। आप जीवन में आगे बढ़ते हो, पिछला भूल के आप जीवन में आगे बढ़ने में विश्वास रखते हो और आपको पता है पास्ट के बारे में रिग्रेट करने से कोई मतलब नहीं है। आपको जो है दुखी होगा, आपको जो है परेशानी ही होगी। सिक्स ऑफ कप्स का कार्ड है जो कि बता रहा है कि आप ना आसपास जो भी आपके आसपास आपके साथ जो भी लोग टाइम स्पेंड करते हैं, आप जिसके भी साथ रहते हो, आप ना उनकी बहुत केयर करते हो, आप उनकी बहुत परवाह करते हो और एक ना आप उनके साथ एक बॉन्ड बना लेते हो, एक रिश्ता बना लेते हो, या ये कह सकते हैं लोग आपसे बहुत जल्दी अटैच हो जाते हैं इस वजह से, क्योंकि केयरिंग आपका स्वभाव है। पेज ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड है जो कि ये बता रहा है कि आपका कम्युनिकेशन स्किल बहुत अच्छा है, आप बहुत अच्छे से कम्युनिकेट करते हो, आप बहुत अच्छे से बात करते हो। एक होता है ना किसी का व्यवहार के लोग उसकी तरफ अट्रैक्ट हो जाते हैं, लोग उसकी तरफ बहुत जल्दी खींचे चले आते हैं। वो है आपका बातों में एक कह सकते हैं एक मीठापन हो सकता है, बातों में एक ऐसा मैग्नेटिक चार्म हो सकता है कि लोग आपकी तरफ खींचते हैं। नाइन ऑफ सोर्ड्स का कार्ड है। आप दूसरों के बारे में बहुत सोचते हो, आप दूसरों के बारे में बहुत परवाह करते हो, आप दूसरों का सोचकर जो है मतलब कोई भी अगर निर्णय आपको लेना है ना, कोई भी आपको डिसीजन लेना है तो आप पहले आप दूसरों का सोचोगे फिर आप अपना सोचोगे। परमार्थ, परहित, ये जो आपका नेचर है इसकी वजह से भी जो है लोग आपकी तरफ अट्रैक्ट होते हैं। फाइव ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड, आप लोगों से कंपटीशन नहीं रखते, आप लोगों से विवाद नहीं करते, आप लोगों से वाद विवाद नहीं करते। जहाँ पर आपको लगता है कि लोग आपको गलत ठहरा रहे हैं तो आप ठीक है, आप अग्री हो जाते हो, भले उसमें आपकी गलती ना हो, लेकिन आप वाद विवाद में विश्वास नहीं करते हो, आप किसी से कोई कंपटीशन नहीं रखते हो। ये भी एक बहुत बड़ा आपके अंदर गुण है जिसकी वजह से लोग ना आपकी तरफ अट्रैक्ट होते हैं। साथ साथ यहाँ पर वॉइस ऑफ ट्रुथ का कार्ड है। आप अपनी जगह पर खड़े रहते हो जहाँ पर आपको लगता है कि आपको सत्य का साथ देना चाहिए, जहाँ पर आपको लगता है कि आपको सत्य की लड़ाई लड़नी चाहिए या सत्य के खिलाफ, सॉरी सत्य सत्य के लिए आपको आवाज़ उठानी चाहिए तो आप तुरंत उसके लिए बोलते हो। साथ साथ ओडिन का कार्ड है, आपकी साई की power बहुत स्ट्रॉन्ग है। आप ना थर्ड आई चक्र आपका ओपन हो सकता है, जिसके कारण ना आप अपने इंट्यूशन को फॉलो करते हो और कई बार आपको सत्य दिखने लगता है। कई बार आप लोगों की ये कह सकते हैं, आप लोगों के बारे में पहले से ही जो है समझ जाते हो। ये एक बहुत बड़ा power है। आप लोगों को कई बार गाइड करते हो, है ना, आने वाले फ्यूचर के लिए कि आप ये चीज़ें मत करो, आपके लिए नुकसानदायक रहेंगी। तो इस कारण से भी ना लोग आपकी तरफ अट्रैक्ट होते हैं। डिवोशन का कार्ड है। आप जो हो बहुत डिवोटेड हो, इस कारण से आप जो भी स्पिरिचुअल आपको गाइडेंस मिलती है, है ना, आप उसके अनुसार चलते हो, है ना। आप लोगों से अनकंडीशनली प्रेम करते हो, लोगों की हेल्प करते हो, लोगों की मदद करते हो, है ना, सेवा भाव करते हो, धर्म करते हो, परमार्थ करते हो। तो इस कारण से भी ना लोग आपकी तरफ अट्रैक्ट होते हैं। तो यहाँ पर एक जो कार्ड आ रहा है लॉर्ड गणेश, इन इसी वजह से आपकी लाइफ में इन्फिनिटी एबंडेंस है। आपके लाइफ में जो भी ऑब्स्टिकल्स होते हैं वो रिलीज़ हो जाते हैं। आपको स्पिरिचुअल सपोर्ट मिलती है, आपके स्पिरिचुअल कनेक्शन जो है वो बढ़ते हैं, आप अध्यात्म की ओर आगे बढ़ते हो और साथ साथ आप आध्यात्मिक हो, आप लोगों की सेवा करते हो, तो जो भी परेशानी आपकी लाइफ में है वो ख़त्म हो जाती है। हो सकता है आप लॉर्ड गणेशा के बहुत बड़े भक्त हो, आप कृष्णा के भक्त हो, आप राधा माँ के बहुत भक्त हो, है ना। हो सकता है आप बहुत स्पिरिचुअली कनेक्टेड हो। तो ये एक वजह है, इस वजह से भी जो है लोग आपकी तरफ अट्रैक्ट होते हैं। तो ये थी रीडिंग। आई होप ये रीडिंग आपको पसंद आई हो। पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट ज़रूर कीजिए। Thank you so much for watching my video. Har Har Mahadev, Shri शिवाय नमस्तुभ्यम, ओम साई राम, जय माता दी, राधे राधे।